Audio Jungle. Audio Jungle.
मौसम विभाग ने बिहार में 8 से 12 जुलाई तक भारी बारिश की चेतावनी जारी की और इस चेतावनी को देखते हुए बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राज्य आपदा प्रबंधन और जल संसाधन विभाग के साथ सभी संबंधित जिलों के जिला अधिकारियों को पूरी तरह अलर्ट रहने का निर्देश दिया। उत्तर प्रदेश के कानपुर के एक गाँव में हुए शूटआउट मामले में पुलिस को फरार अभियुक्त विकास दुबे की यूपी पुलिस सरगर्मी से तलाश कर रही है। इसी बीच हिस्ट्री शूटर विकास दुबे के बिहार में छिपे होने की खबर पर बिहार के डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे ने आठ पुलिसकर्मियों की हत्या करने वाले विकास दुबे को चैलेंज देते हुए कहा कि हिम्मत है तो बिहार में घुसकर दिखाए। कोरोना संकट को देखते हुए बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर पक्ष विपक्ष में किचकिच शुरू हो गई है। चुनाव समय पर हो या नहीं, इन सबके बीच निर्वाचन आयोग ने कहा, बिहार में समय पर होगा चुनाव। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने बिहार के उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी को खुला चैलेंज दिया कि अगर आप बिहार में नौ हज़ार कोरोना टेस्ट साबित कर दे तो मैं राजनीति छोड़ दूँगा। बिहार चुनाव को लेकर राजनीतिक गलियारों में खींचातानी जारी है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के बाद अब जाप नेता पप्पू यादव ने चुनाव को रद्द करने की मांग की, कहा वे कोर्ट जाएँगे। बिहार में मिथिला वासियों का हवाई अड्डे का सपना जल्द ही पूरा होने जा रहा है। संजय झा ने बताया कि इसी साल दिसंबर तक पूरा हो जाएगा कार्य। सुशांत की मौत को लेकर करण जौहर, सलमान खान, एकता कपूर आदि पर नेपोटिज्म के आरोपों से घिर रहे हैं। उन पर बिहार में लगातार मुकदमा दर्ज हो रहे हैं। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए जिलाधिकारी पटना श्री कुमार रवि ने पटना जिला में सात दिन का लॉकडाउन का आदेश दिए।